ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। Abhitak आपने जाना कि आप अपना इनकम टैक्स रिटर्न कैसे फाइल कर सकते हैं। अब हम आपको बताएंगे टाइप ऑफ इनकम टैक्स यानी इनकम टैक्स के प्रकार। यहाँ आप जानेंगे कौन से करदाता इनकम टैक्स रिटर्न की श्रेणी में आते हैं और उन पर किस तरह से ये टैक्स लगाया जाता है।
आईटीआर एक या सहज। आईटीआर एक को सहज फॉर्म भी कहा जाता है। ये उन लोगों को भरना है जिन्हें वेतन, पेंशन और ब्याज से आमदनी हुई हो। जिन लोगों के पास एक मकान है और उन्होंने हाउसिंग लोन लिया हुआ है, उन्हें भी यही फॉर्म भरना है। आईटीआर दो, अगर आपको वेतन, पेंशन या ब्याज से हुई आमदनी के साथ साथ एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी से आने वाले किराए, कैपिटल गेन्स, डिविडेंड से भी किसी तरह की कोई आमदनी हुई है तो आपको आईटीआर दो भरना होगा। एचयूएफ के लिए भी यही फॉर्म है। आईटीआर तीन, अगर आप किसी फॉर्म में पार्टनर हैं और आपको कोई बिजनेस या प्रोफेशनल इनकम अलग से नहीं हो रही है तो आपको आईटीआर तीन भरना होगा। आईटीआर चार, आईटीआर चार उन लोगों को भरना होता है जिन्हें किसी बिजनेस फॉर्म आदि से इनकम के साथ प्रोफेशनल इनकम भी होती है। इसके अलावा तमाम प्रोफेशनल्स जैसे वकील, डॉक्टर और चार्टर्ड अकाउंटेंट को भी आईटीआर चार फॉर्म ही भरना होता है। आईटीआर चार एस या सुगम, ये फॉर्म उन छोटे व्यापारियों और प्रोफेशनल्स के लिए है जिनका सालाना टर्नओवर 60 लाख से कम है। ऐसे लोगों को ऑडिटिंग कराने की जरूरत नहीं होती, ये लोग आईटीआर चार भी भर सकते हैं।
तो ये कुछ चीज़ें थी और आपने जाना कि किस तरह से अलग-अलग तरीके से आप फाइल कर सकते हैं, कौन-कौन से फॉर्म्स होते हैं। सर मैं आपसे इन इन चीज़ों के बारे में थोड़ा गंभीरता से जानना चाह रहा था क्योंकि कई तरह की चीज़ें थी यहाँ पर, लोगों के इतने आसानी से समझ में नहीं आता, तो आप बड़े ही सरल भाषा में कुछ बताएं तो उसके बारे में।
जी। जी। हम्म। अ, जैसा आपने अपनी रिपोर्ट में दिखाया, फॉर्म्स ये आईटीआर फॉर्म सात तरीके के होते हैं।
हम्म। जी।
इंडिविजुअल्स एंड एचयूएफ्स के लिए I T R one, two, three and four होते हैं।
जी।
इंडिविजुअल्स एंड एचयूएफ्स जिनकी सिर्फ सैलरीड इनकम है और जिनकी एक ही हाउस प्रॉपर्टी है, एक से ज़्यादा हाउस प्रॉपर्टी नहीं है, और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
अदर सोर्सेज में भी हम लॉटरीज और हॉर्स रेसेस की इनकम को एक्सक्लूड करते हैं।
हम्म। जी, जी।
उन जिनकी सिर्फ इन तीन सोर्सेज से इनकम है उनको I T R one file करना होता है।
हम्म। जी।
और जिन लोगों की more than one house property है, एक हाउस प्रॉपर्टी से ज़्यादा है प्लस डिविडेंड इनकम है, उन लोगों को I T R two file करना होता है, Individuals and H U Fs.
हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म।
और जो लोग पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर्स हैं और उनकी पार्टनरशिप फर्म के अलावा और किसी सोर्स से कोई इनकम नहीं है, I mean business income नहीं है, उनको I T R three file करना होता है।
हम्म, हम्म। जी, जी। हाँ, हाँ। जी।
और जिन इंडिविजुअल्स एंड एच यू एफ की बिजनेस इनकम है उनके लिए I T R four होता है।
हम्म।
I T R four S form Sugam form जो है ये आपका होता है
ji. हाँ, हाँ, हाँ।
जी।
उन छोटे व्यापारियों के लिए जिनकी नेट इनकम एक करोड़ रुपए या उससे कम है for financial year thirteen fourteen.
हम्म। ji.
Financial year twelve thirteen में लिमिट सिक्सटी लैक्स की थी।
हाँ। जी जी जी।
फाइनेंशियल ईयर थर्टीन फोर्टीन में जिन लोगों की नेट ग्रॉस रिसीट्स एक करोड़ रुपए से कम है बिजनेस से, उन वो लोग फो, फोर एस में या जिसको सुगम फॉर्म भी कहते हैं उसमें अपनी रिटर्न ऑफ इनकम फाइल कर सकते हैं प्रिजम्पटिव बेसिस पे।
हम्म। जी। हाँ हाँ। हम्म। जी। हाँ। जी यानी
गवर्नमेंट ने एक presumptive amount of tax set किया हुआ है, that is eight percent.
हाँ। Okay.
आप ग्रॉस रिसीट्स के एट परसेंट अपनी नेट इनकम दिखाएंगे और उसके ऊपर अपना टैक्स पे कर देंगे।
हम्म।
आपको ऑडिट करवाने की ज़रूरत नहीं होती, उसे नॉन अकाउंट बेसिस पे रिटर्न बोला जाता है।
जी। हाँ।
वो आप I T R four S में पे कर सकते हैं।
जी। हाँ हाँ।
और जो आपकी firms, A O Ps and B O Ps, इनकी रिटर्न आप I T R five में भरते हैं।
हाँ। हम्म। जी।
कंपनीज की रिटर्न I T R six में जाती है।
जी। अ, मेरे ख्याल से आपने सात तरीके का बताया था, तो सातवां तरीका अभी।
हाँ, I T R seven भी होती है अपनी, बेसिकली वो एक स्पेसिफाइड पर्सन्स हैं under section one ninety three, one thirty nine four A four B four C, उसमें कुछ स्पेसिफाइड पर्सन्स हैं, उनके रिटर्न के लिए होता है वो।
हाँ हाँ हाँ। ये छः हम्म। हम्म हम्म। हाँ। जी। हाँ। एक एक शब्द हमने दिखाया था इस रिपोर्ट में, टीडीएस, वो क्या चीज़ होती है?
हाँ जी। टीडीएस आपका होता है अ, या तो जब आप जॉब करते हैं और आपका एम्प्लॉयर ये देखता है कि आपकी टोटल इनकम आपकी टैक्सेबल लिमिट से ज़्यादा है, नॉन टैक्सेबल लिमिट से ज़्यादा है, तो एम्प्लॉयर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो टीडीएस काटे, जितना आपका टैक्स डिपॉजिट होना है वो टीडीएस आपकी सैलरी में से कट करे।
हम्म। हाँ। हम्म। जी। हम्म। जी जी।
Tax deducted at source, TDS की फुल फॉर्म है टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। तो आपका सोर्स पे ही वो टैक्स कट जाएगा और आपको उसका बेनिफिट मिलता है जब आप अपनी टैक्स ऑफ रिटर्न फाइल करते हैं, रिटर्न ऑफ टैक्स फाइल करते हैं।
जी जी। हाँ हाँ। जी जी।
जी।
एक चीज़ और मैं जानना चाह रहा था, बहुत से लोग होते हैं सिर्फ लोन की वजह से या फिर अपने छोटे-मोटे कामों की वजह से टैक्स भरना चाहते हैं, लेकिन ऐसी कौन सी चीज़ है जिनको उनको भरना चाहिए, ये मैंडेटरी हो ही है ही है जैसे तरह से?
जी। जी। अ, नहीं सर, ये कंसेप्ट थोड़ा सा गलत है यहाँ पे।
हाँ हाँ हाँ। मैंने ज़्यादातर लोगों से बात की तो मैंने देखा कि वो सिर्फ लोन के लिए अगर अप्लाई कर रहे हैं या फिर उनको कोई ज़रूरत है।
एक्चुअली एक्चुअली लोगों को यहाँ पर इनकम टैक्स रिटर्न का महत्व समझना होगा।
हाँ। हाँ हाँ।
कुछ लोग इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करवाने ही एडवोकेट के पास तब पहुँचते हैं जब उनको लोन की रिक्वायरमेंट होती है।
हम्म। जी।
पर एक्चुअली हमें इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते रहना चाहिए जिससे हमें अपनी ही पोजीशन का पता हो। ठीक है, बैलेंस शीट अगर हमारी फाइल नहीं होगी तो ऑन पेपर्स गवर्नमेंट को दिखाने के लिए हमारे पास ये कोई रिकॉर्ड नहीं है कि हम हमने क्या कमाया, हमारे पास क्या एसेट्स हैं, हमारी क्या लाइबिलिटीज़ हैं।
हाँ हाँ। हम्म। जी जी।
वो तो मजबूरी वाली बात हो गई कि आपसे बैंक ने पेपर्स मांगे और आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करवाने पहुंच गए, उसमें कई बार गलत भी हो जाती है।
हम्म। हाँ। जी जी।
तो आप अगर रेगुलर अपनी इनकम टैक्स रिटर्न्स फाइल करते रहेंगे तो उसमें आपको लोन के लिए भी सुविधा रहेगी और ये एक आपकी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, देश के विकास के लिए हमें इनकम टैक्स भरना ही चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
अगर हम इनकम टैक्स नहीं भरेंगे तो सरकार के पास पैसा कहाँ से आएगा देश का विकास करने के लिए।
हाँ। बिल्कुल।
इल्ज़ाम लगाने के लिए तो सब खड़े हो जाते हैं, सड़कें नहीं बनी, ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ।
हाँ। बिल्कुल।
सरकार के पास पैसा देने के, आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो पूरा कीजिए, इनकम टैक्स रिटर्न तो भरिए।
हम्म बिल्कुल।
ये बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो लोग नहीं समझ पाते हैं। एक चीज़ मैं और जानना चाह रहा था कि जैसा कि हमने भी दिखाया दो तरीके, एक ऑनलाइन कर सकते हैं आप या फिर आप लॉयर के पास जा सकते हैं, वहाँ से आप कर सकते हैं। कुछ जगह मैंने ऐसा देखा कि अ, लोगों ने कुछ शॉप टाइप की बना रखी है और वहाँ पर उन्होंने लिख रखा है कि आप इनकम टैक्स यहाँ पर फाइल कर सकते हैं। वो क्या, वो मतलब अ, जैसे कि इंटरनेट के थ्रू किसी फॉर्म को भरा जाता है वो है, या फिर उनके पास कोई ऑथराइज्ड होते हैं या कोई अधिकारी है उनके पास?
सर वो शॉप्स नहीं, वो ऑफिसेज हैं बेसिकली।
हाँ।
उन ऑफिसेज में आप अगर अभी अंद, कभी अंदर जाएँ तो या तो वहाँ पर प्रोफेशनल्स बैठे होंगे, टीआरपीज बैठे होंगे, टैक्स रिटर्न रिटर्न प्रिपेयरर्स। वो टैक्स रिटर्न प्रिपेयरर्स को लाइसेंस गवर्नमेंट देती है to file income tax returns.
जी, जी। हाँ।
या तो वो उनके ऑफिस होंगे या किसी सीए का ऑफिस होगा या एडवोकेट का ऑफिस होगा।
जी। हम्म।
वो प्रोफेशनल्स के ही ऑफिस हैं आपको असिस्ट करने के लिए आपके रिटर्न भरने में।
हाँ। हाँ, आपको क्या लगता है कौन सा ज़्यादा अ, जो अ, रास्ता है वो सुगम है? आप खुद फाइल करें या फिर एक लॉयर के थ्रू करवाएं, या फिर आपने जिस तरह से बताया ऑफिसेस हैं सीए वगैरह के उनके थ्रू?
हम्म, हम्म, हम्म। अ, सर आपको अगर आपको अपने ऊपर पूरा कॉन्फिडेंस है कि आपको लॉ की नॉलेज है, आप खुद भरिए, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। जी, जी।
लेकिन अ, हमारा ये सजेशन है कि रिटर्न भरें तो वो गलत ना हो।
हम्म।
पर्टिकुलर पर्टिकुलर्स जो हैं, इनएक्यूरेट पर्टिकुलर्स ऑफ इनकम अगर रिटर्न्स में जाएंगे, that attracts penalties.
हाँ, बिल्कुल। hmm, hmm. हाँ।
गवर्नमेंट इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से इनएक्यूरेट पर्टिकुलर्स पे नोटिस आते हैं और गवर्नमेंट पेनल्टीज भी चार्ज करती है।
जी। हम्म।
तो बेटर ये है कि अगर आपके पास फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं तो why not to avail that.
बिल्कुल। हाँ, एक चीज़ और, अ, फॉर्म 16 के बारे में हालांकि हम लोग अ, आसानी से जानते हैं, बट बहुत से लोग होते हैं जो फॉर्म 16 के बारे में नहीं जानते, उसके बारे में और जानना चाहूँगा मैं।
जी। फॉर्म 16 सिर्फ इशू होता है एम्प्लॉयज़ को, जो लोग जॉब करते हैं।
हम्म। जी। हाँ।
फॉर्म 16 आपका एम्प्लॉयर इशू करता है। फॉर्म 16 में पूरी डिटेल्स होती हैं कि आपको पूरे साल में कितनी सैलरी मिली, उसमें से कितने अलाउंसेस आपके एग्जम्प्ट हैं, उन एग्जम्प्ट अलाउंसेस को लेने के बाद कितनी आपकी टैक्सेबल सैलरी है, उसमें से कितनी आपको डिडक्शन मिलेगी अंडर चैप्टर सिक्स ए, और उसके बाद कितनी सैलरी पे आपका टैक्स लगेगा, और वो टैक्स डिडक्ट करने के बाद एम्प्लॉयर उसके अंदर डिडक्ट किए हुए टैक्स की डिटेल्स देता है।
हम्म। जी। हाँ। हम्म। जी, जी। हाँ। हाँ।
अब फॉर्म 16 के भी एक तो होता है फॉर्म 16, दूसरा होता है फॉर्म 16 ए।
जी। हाँ।
फॉर्म 16 ए फॉर्म यूज़ होता है उन लोगों के लिए जो जॉब नहीं करते लेकिन उनका टीडीएस कटता है।
हम्म। हाँ। जी।
मान लीजिए एक प्रोफेशनल है, आपने एक एडवोकेट को पेमेंट की और उसके ऊपर आपने टीडीएस काटा, एडवोकेट आपका एम्प्लॉय नहीं है, आप उसको फॉर्म 16 ए इशू करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल। जी, जी, जी।
This is the difference between form 16 and 16 A.
बहुत बहुत शुक्रिया सर, इतनी गंभीरता से और इतनी गहनता के साथ इन चीज़ों के बारे में बताने के लिए। विकास जी हमारे साथ जुड़े रहे थे, उन्होंने बताया कि किस तरह से आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर सकते हैं और वो बारीकियां बताई और क्यों आखिरकार आपको इनकम टैक्स भरना चाहिए, इस बारे में भी आपको बताया। ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपनी इनकम टैक्स जो हैं उसे समय से भरें, ये आपके लिए भी फ़ायदेमंद है और देश की प्रगति के लिए ये मुख्य चीज़ है जिसको कि आपको निभानी ही होगी ये जिम्मेदारी अपनी। नीति सरकार में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए khabrain abhitak के साथ। नमस्कार।